तो हेलो भाई लोग, कैसे हो? मैं हूँ एसके और आप लोग देख रहे हो SS graphics YouTube channel. So guys, सबसे पहले तो नए साल की ढेरों शुभकामनाएं आप सभी लोगों को। और आज की वीडियो में हम लोग सीखने वाले, जैसा कि आपके स्क्रीन पे मोन्टाज चल रहा है वैसा ही मोन्टाज आज हम लोग बनाने वाले हैं अपने एंड्रॉयड फ़ोन से। और कुछ दिनों पहले मैंने कम्युनिटी पोस्ट पे दो मोन्टाजेस डाले थे, आप लोग ने अगर वो नहीं देखा है तो उनकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे, दे दूंगा मोन्टाजेस की लिंक, तो आप लोग देख लेना। और आज की वीडियो में मैंने कोलैबोरेशन किया है LUCIFER FF के साथ, नाम ऐसा ही है, बस मेरे से प्रोनाउंसिएशन नहीं हो रहा है तो देखो स्क्रीन पे लिख दिया है। अगर मेरा प्रोनाउंसिएशन गलत था तो आप लोग समझ जाना, और सही था तो मतलब मैं सही बोल रहा हूँ। और बस, और आज के लिए हम लोग जो वीडियो में यूज़ करने वाले उसके लिए हम लोग ऐप यूज़ करने वाले, तीन ऐप यूज़ करेंगे, काइनमास्टर जो कि हम लोग करते ही हैं, और वीडियो को स्लो मोशन करने के लिए स्मूथ एक्शन कैम स्लोमो, और चौथा जो तीसरा एप्लीकेशन है वो हमारा होगा अलाइट मोशन। सबकी तीनों एप्लीकेशन की लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, और डिस्क्रिप्शन की लिंक को कैसे ओपन करते हैं उसके लिए एक अलग से वीडियो बना हुआ है, उसको देख लेना। How to open my links करके उस वीडियो की लिंक दी है तो उसको देख लेना, फिर आपसे डिस्क्रिप्शन की लिंक ओपन हो जाएगी अगर आप लोग न्यू हो तो। और तो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। सो गाइस, सबसे पहले आप लोग को कर लेना है अपना काइनमास्टर एप्लीकेशन को ओपन, सिक्सटीन रेज टू नाइन का प्रोजेक्ट ले लेना है। और डिस्क्रिप्शन में जो काइनमास्टर आपको मिलेगा वो थोड़ा सा पुराना होगा, because कि वो जो है थोड़ा सा ओल्ड वर्जन का क्यों होगा, क्योंकि वो मोडेड है और मोडेड में मुझे न्यू वर्जन मिला नहीं इसलिए। और सबसे पहले तो हम लोग हेडशॉट्स की क्लिप्स ढूंढेंगे, कहाँ पे एक बेहतरीन वाला हेडशॉट ढूंढेंगे, जहाँ पे एक बेहतरीन हेडशॉट लगा वो आपको आपका गेम प्ले रिकॉर्ड कर लेना है फुल एचडी में। अगर आप लोग को आता है तो बहुत ही बढ़िया, अगर नहीं आता है तो पहले से मैंने वीडियो बना के रखी है कैसे आप लोग आपका गेम प्ले फुल एचडी में रिकॉर्ड कर सकते हो। और सबसे पहले तो गाइस देखो आपको करना क्या है, आपका क्लिप ऐसे ले लेना है और इसको दो हाथ से आपको देखो, मेरा दो फिंगर आपको दिख रहा होगा, ऐसे जूम कर रहा हूँ मैं। और यहाँ पे देखो जैसे ही हेड लगने वाला था, मतलब ये पहला हेड तो मिस हो गया है और दूसरा हेड मैंने गन स्विच किया है। पहला हेड जहाँ पे मिस हुआ है हम लोग वहाँ तक छोड़ देंगे, और यहाँ पे मैं गन निकाल रहा हूँ वहाँ से रखेंगे। आगे का trim to left of play head कर देंगे, और जैसे ही हेड लगने वाला होगा, यहाँ पे जैसे ही हेड लगने वाला है यहाँ पे, तो मैं यहाँ पे इसको स्प्लिटेड प्ले हेड कर दूँगा। और यहाँ पे हम लोग इसको राइट कर देंगे, और ये वाली जो क्लिप है इसको डिलीट कर देंगे, और ये जो है इसको एक्सपोर्ट कर देंगे। और इसको 60 एफ पी एस में एक्सपोर्ट करना याद रखना, इसको 60 एफ पी एस में एक्सपोर्ट करना। और इसको हम लोग एक्सपोर्ट कर देते हैं। एक्सपोर्ट करने के बाद आपको आ जाना है स्मूथ एक्शन कैम स्लोमो में।
सो गाइस एक्सपोर्ट करने के बाद मैं आ चुका हूँ स्मूथ एक्शन कैम स्लोमो में और आपको ओपन फाइल पे क्लिक करना है, फिर आपका गैलरी ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगा। फिर यहाँ पे रिसेंट में आपको वीडियो मिल जाएगा एक्सपोर्ट वाला। और यहाँ पे मेरा थोड़ा सा वो अलग आ रहा था क्योंकि वो गूगल का था। और सबसे पहले तो आप लोग को यहाँ पे क्लिक करना है, जो सेटिंग है यहाँ पे करके आपका सिंपल स्मूथिंग होगा, तो इसको मोशन कर देना, मोशन वाला कर देना, जिससे आपका बहुत ही बेटर होगा एक्सपोर्ट और जो होता है स्लो मोशन बहुत ही। और सेटिंग्स को देख लो, ऐसे करना है ओरिजिनल और थर्टी एफ पी एस कर देना है और अप्लाई करके सेव सेटिंग्स कर देनी है। और यहाँ पे जो आपको स्पीड है उसको कर देना है फिफ्टीन। अगर आपने सिक्सटी एफ पी एस में गेम प्ले रिकॉर्ड किया होगा तो आपका फिफ्टीन पे हो जाएगा। और इसके बाद सिंपली आपको एक्सपोर्ट एंड शेयर पे करना है। अगर आपको प्रीव्यू देखना है तो प्रीव्यू यहाँ पे अच्छा नहीं दिखेगा, बट आप इसको जब एक्सपोर्ट कर दोगे, एक बार एक्सपोर्ट एंड शेयर पे क्लिक करके एक्सपोर्ट करना है। यहाँ पे आपको सात मिनट लेगा, जो थर्टी के बाद में टाइम लिखा है वो आपका रियल टाइम होता है seven minute four four zero seconds, कुछ इतने ही अराउंड में लेगा टाइम। और मैं इसको अभी पॉज कर देता हूँ वीडियो को ताकि ये हो जाए। सो गाइज़ आफ्टर मतलब उसके बाद जब हमारा जब वो एक्सपोर्ट हो जाएगा उसमें से, तो आप लोग को सिंपली काइनमास्टर पे आ जाना है और आप लोग को यहाँ पे पहले ये कर लेना है जिससे कि आपकी क्लिप आ जाए, नहीं तो ये आप पहले ही करके जाना। एक्सपोर्ट करने के बाद एक बार बैक करके पहले ही कर लेना अगर आपका मोबाइल अच्छे जी बी रैम वाला नहीं है तो। और आगे की जो क्लिप है उसको डिलीट कर देना और मीडिया पे जाना और जो स्मूथ एक्शन कैम का फोल्डर होगा, स्मूथ एक्शन कैम का फोल्डर बन जाएगा, उसमें से आपको ले लेना है वो स्लोमो वाला वीडियो। और आप लोग देखो यहाँ पे मैं प्रीव्यू दिखा रहा हूँ आप लोग को, बहुत ही स्लोमो वाला है। देखो जितना स्लो किया था मैंने वही है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कितना स्लो हो चुका है और कितने सारे इफ़ेक्ट्स भी आ चुके हैं वीडियो में। इफ़ेक्ट्स तो अभी हम लोग बहुत सारे डालने वाले हैं और वीडियो थोड़ी सी लंबी जाएगी। और यहाँ पे ऐसे ही आप लोग को बाकी सारे करते रहने, मैं ज़्यादा नहीं सिखाऊंगा, एक आध सिखा दूंगा। एक सिखा दिया मैंने आप लोग को। ऐसे ही आपको पूरा मोन्टाज बना लेना है एक या दो मिनट का। एक या दो मिनट का मोन्टाज ऐसे करके बनाओगे तो कम से कम आपका एक घंटा में बन जाएगा। और मोन्टाज एडिटिंग के लिए सिंपली लोग पाँच पाँच छः छः घंटे तक करते रहते हैं, आप लोग एक दो घंटे तक कर लोगे तो कोई बड़ी बात नहीं, आपको करना ही पड़ेगा अगर आपको एकदम अच्छा मोन्टाज बनाना है तो। ऐसे ही करके आपको जो है वीडियो बना लेनी है। उसके बाद हमारा जो काम है वो अलाइट मोशन में, जो कि हमारे LUCIFER FF भाई सिखाएंगे और कमेंट्री होगी मेरी। सो गाइज़ ये हमें मिल चुका है LUCIFER FF भाई का वीडियो जो उन्होंने बना के दिया है मेरे को।
और उनके चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, तो आप लोग जाके उनके चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। उनके चैनल पे मोन्टाजेस आते रहते हैं, वीक में एक या दो मोन्टाजेस आते रहते हैं। और यहाँ पे देख लो, सबसे पहले तो आपको आपका गेम प्ले इंपोर्ट कर लेना है। जैसे कि देखो यहाँ पे प्लस पे क्लिक करना है, आपको दिख रहा होगा वीडियो में एरो दिख रहा होगा, देखो वीडियो में आपको एरो दिख रहा है वैसे ही। और सबसे पहले तो आपको करना क्या है, देखो वीडियो में आप लोग वीडियो को पहले ध्यान से अच्छे से देखो। इफेक्ट्स में जाना है, आपको ऐड इफेक्ट करना है एंड उसके बाद आपको कलर एंड लाइट पे जाके ब्राइटनेस और कॉन्ट्रास्ट पे जाना है और आप लोग ब्राइटनेस को कर देना है minus thirteen twelve minus twelve percent और कॉन्ट्रास्ट को कर देना है twenty percent, plus twenty plus nineteen इतना। और आप लोग स्क्रीनशॉट ले लो, अगर आपको याद नहीं रहता है तो वीडियो को वहाँ पे स्टॉप करो और स्क्रीनशॉट ले लो, फिर ऐड इफेक्ट करके exposure gamma colour and light में मिलेगा। एक्सप्लोजर को वैसे ही रहने देना है, गामा को थोड़ा सा कम करना है। कम करने के बाद फिर ऑफसेट को थोड़ा सा कम करना है और यहाँ पे इतना काम कर दिया। और इसके बाद फिर से वीडियो पे क्लिक करना है, उसके बाद आपको इफ़ेक्ट्स के ऑप्शन मिल जाएंगे। यहाँ पे लेयर पे क्लिक करना है, फिर डुप्लीकेट लेयर करना है। आपको लेयर पे क्लिक करके डुप्लीकेट करना है और नीचे वाली लेयर को जो आपको हाइड कर देना है और ऊपर वाली लेयर पे इफ़ेक्ट्स पे जाना है और ऐड इफ़ेक्ट करके आपको करना क्या है, आपको जाना है कलर एंड लाइट पे और उसके बाद आपको ढूंढ लेना है थ्रेशोल्ड इफेक्ट। थ्रेशोल्ड इफेक्ट आपको मिल जाएगा जो Alight Motion मैंने दिया उसमें, और आपको थ्रेशोल्ड को 0.51 बढ़ाना है। और ये ऐड होने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे फिर से इफेक्ट जाना है और इसके बाद आपको ब्लर पे जाना है और गॉसियन ब्लर अप्लाई करना है और गॉसियन ब्लर को है जो फुल कर देना है। देखो फुल कर दिया, two point zero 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 full कर देना है। और इसके बाद फिर से ऐड इफेक्ट्स करने हैं आपको। ये जो मैं दिखा रहा हूँ ना वो लाइन से करते जाना तो हो जाएगा। और जो नीचे वाली लेयर है उसको अनहाइड कर देना है और ऊपर वाली लेयर पे आपको कर देना है लाइटन में जाके लीनियर डच। और उसके बाद देखो यहाँ पे एकदम जहर इफेक्ट आ रहा है और डुप्लीकेट लेयर कर देना है। और डुप्लीकेट लेयर करने के बाद फिर से उस वाली लेयर पे जाना है जिसको डुप्लीकेट बनाया, उसमें आपको इफेक्ट देना है, फ्लिकर वाला होगा शायद इफेक्ट देंगे अभी। तो आपको जाना है, देखो अभी कहाँ पे जाते हैं, फ्लिकर इफेक्ट कहाँ पे होगा देखते हैं। ऑपेसिटी एंड विजिबिलिटी में फ्लिकर इफेक्ट ये रहा, मैं एकदम सही अंदाज़ा था मेरा फ्लिकर इफेक्ट। और आपको फ्रिक्वेंसी को पूरा फुल कर देना है, सीड को पूरा फुल कर देना है, स्ट्रेंथ को थोड़ा सा कम करना है 0.90 अराउंड और 0.20 अराउंड। और उसके बाद बैक, और देखो ये फ्लिकर इफेक्ट आपको मिल चुका है। और इसको प्ले करके किस लिए नहीं दिखा रहे, क्योंकि प्ले करने पे रिकॉर्डिंग के समय लेग होता है और इनका डिवाइस नहीं होता होगा तो फिर कोई बात नहीं। और लास्ट वाली लेयर में आपको जाना है और आपको जाना है लास्ट वाली लेयर में और उस पर क्लिक, क्लिक करके आपको आ जाना है, फिर से इस पर भी फ्लिकर डाल देना है और इस बार फ्रिक्वेंसी बढ़ा के सीड को पूरा बढ़ाना है और स्ट्रेंथ को कम कर देना है।
और स्ट्रेंथ को 0.20 मतलब लास्ट और स्टार्टिंग के में फ्लिकर डाल देना है, जिससे कि एकदम ओपी सा आपको इफेक्ट मिल जाएगा स्काई फ्लिकर वाला। देखो स्काई फ्लिकर का इफेक्ट मिल गया, साथ में कलर ग्रेडिंग भी हो गई है और बहुत ही ओपी लग रहा है। और यहाँ पे भी देखो वो चीज़ बन चुका है जो हमको चाहिए था। और इसके बाद देखते हैं यहाँ पे आप लोग देखो, जैसा कि मैंने आपको दिखाया था ये वीडियो के स्टार्टिंग में आपको दिखा था, वैसा का वैसा पूरा का पूरा हम लोग ने बना दिया है। और thanks to LUCIFER FF भाई जो हमने, जो उन्होंने इतना सिखाया हम लोग को। और तो बस एक्सपोर्ट कर देना आपको उसके बाद। और सो गाइज़ आज की वीडियो में इतना ही। और यहाँ पे हमारा जो मोन्टाज एकदम कूलेस्ट तरीके से बन चुका है, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। एक्सपोर्ट होने के बाद आपको वैसा ही मिल जाएगा। सॉन्ग का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, बट वो कॉपीराइटेड सॉन्ग है तो आप लोग क्या करोगे कॉपीराइट सॉन्ग का। और अगर आपको नो कॉपीराइट सॉन्ग चाहिए तो आप लोग सर्च कर लेना मोन्टाज सॉन्ग नो कॉपीराइट, तो आपको बहुत सारे नो कॉपीराइट सॉन्ग मिल जाएगा। लेकिन नो कॉपीराइट सॉन्ग अच्छे नहीं लगते। और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को ऑल पे सेट कर देना मेरी हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। और हम लोग मोन्टाज tutorial और भी लाने वाले, तो आप लोग रेडी रहना, हम लोग और मोन्टाज tutorial लाएंगे। और आपने अभी तक LUCIFER FF भाई के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाके सब्सक्राइब कर दो। उनके चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे के रखा है। और उनके चैनल पे मोन्टाजेस आते हैं, रेगुलर तो नहीं आते लेकिन वीक में दो तो आ ही जाते हैं, तो आप लोग जाके उनके चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो। तो बस मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।